हे गाइस, आज मैं बनाने जा रही हूँ मैदा की मटर। हम यहाँ पर मैदा की मटर बनाते हैं। आप भी बताइए, इसको नमक पारा भी कहा जाता है। आप भी बताइए आप इसको क्या कहते हैं, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। ये मैंने एक किलो मैदा ले ली है और अब इसके अंदर डाल देती हूँ अजवाइन, स्वाद के अनुसार नमक। और ये रिफाइंड। इसमें रिफाइंड डालना बहुत ज़रूरी होता है। और अब इसका मैं एक अच्छा सा डो तैयार कर लेती हूँ। देखिए, इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसका मोयन कितना अच्छा बना है। देखिए, इसका लड्डू की तरह ये बनने लग गया है। अब इसका मोयन बिल्कुल सही है और अब इसका हम बना लेंगे डो। अच्छे से डो तैयार कर लेते हैं और फिर उसके बाद बनाते हैं इसका मटर। अब इसमें का डो तैयार कर लेते हैं थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर। ज़्यादा से एकदम से ज़्यादा पानी मत डालिएगा। ये हमारा डो बनकर तैयार हो गया है और अब हम इसको पाँच मिनट के रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए और पाँच मिनट बाद इसके मटर बना लेते हैं। ये देखिए, डो सेट हो करके अच्छे से नरम हो गया है और अब इसके पेड़े बना करके मटर बना लेते हैं। अब इसके हम छोटे-छोटे पेड़े बना लेते हैं और चपाती की तरह गोल बना करके इसके मटर काट देंगे। इस प्रकार से इसके गोल गोल पेड़े बना लीजिए।
स्टार्ट।
ये देखिए, हमने इसके सारे पेड़े बना लिए हैं और अब हम इससे बेल करके चपाती की तरह मटर काट लेते हैं।
स्टार्ट।
ये देखिए, इसको रोटी की तरह बेल लेते हैं। ज़्यादा बारीक करने की ज़रूरत नहीं है।
ये देखिए चपाती की तरह हमने बेल दिया है और अब हम इसके एक साइज़ के मटर काट लेंगे। इस प्रकार से इसको मटर की साइज़ में काट लीजिएगा। ये देखिए,
स्टार्ट.
अब हम इसको यहाँ से उठा करके प्लेट में या बर्तन में निकाल लेंगे।
स्टार्ट.
ये देखिए, ये मटर की साइज़ न तो ज़्यादा बारीक है और न मोटी है। इस साइज़ की आप मटर बना लीजिए और ये बहुत सख्ता मटर बनेंगे।
One two.
इस प्रकार से हर पेड़े को बेल कर हम मटर की साइज़ कट कर लेंगे। ये देखिए, हमने मटर बना ली हैं और अब ऑयल गर्म होने तक वेट करते हैं, फिर इसको तल लेंगे। ये देखिए, ऑयल हमारा गर्म हो गया है और अब हम इसमें डालते हैं मटर। एक एक करके इसमें मटर डालते जाइएगा। ये देखिए, मटर पक गई हैं और कितनी क्रिस्पी हो गई है। अब इनको निकाल लेते हैं। देखिए कितना प्यारा कलर आया है।
इसको घुमाते रहिएगा ताकि दोनों तरफ़ से अच्छे से पक जाएँ और क्रिस्पी हो जाए। इस प्रकार से हम इसको धीरे धीरे डाल करके पकाते जाएँगे। देखिए हमारी मटर कितनी क्रिस्पी बनी है और कितना अच्छा कलर आया है। आप भी अपने घर पे बनाइए और मज़े कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना न भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.